इस वैश्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुग बातों की आवश्यक्ता है पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज 130 करोड देश वासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा कि हम इस वैश्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने कर्तव्यका पालन करेंगे केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के दिशान, निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संक्रमित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संक्रमित होने से बचाएंगे एक और समर्थन माँग रहा ये है जनता कर्फ्यू जनता कर्फ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू इस रविबार यानि दो दिन के बाद 22 मार्च को 22 मार्च रविबार को सुबह 7 बजे से रात 9 बजे तक सभी देशवाश्यों को जनता कर्फ्यू का पानन करना है कि जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरिक गरों से बाहर न निकले न सड़क पे जाए इस वैश्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुग बातों की आवश्यक्ता है पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज एक सो तीस करोर देशवासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा कि हम इस वैश्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने कर्तव्यका पालन करेंगे केंद्र सरकार राज्य सरकारों के दिशान निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संकर्मित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संकर्मित होने से बचाएंगे ये हैं जनता कर्फ्यू जनता कर्फ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू इस रभी बार यानि दो दिन के बाद 22 मार्च को 22 मार्च रभी बार को सुबे साथ बजे से रात नव बजे तक सभी देश्वास्यों को जनता कर्फ्यू का पालन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरिक गरों से बाहर न निकले न सरक पे जाएं न महले में या सोसाइटी में एकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हाँ जो आवश्यक सेवाँ से जुड़े हुए है उनको तो जाना ही पड़ेगा क्योंको उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरिक के नाते न हम जाए और हम देखने के लिए भी न जाए सात्यों बाइस मार्च को हमारा ये प्रयास हमारे आत्मसैयम देश हित में करतेवे पालन के संकल्प का एक मजबूत प्रतीक होगा कोरोना महमारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने भारत सरकार के वित्तमत्री के नेत्रूत में फाइनास मिनिस्टर के नेत्रूत में सरकार ने एक कोविड नाइंटीन एकनोमिक रिस्पॉंस टास्क फोर्स इसके गठन का फैसला लिया है ये टास्क फोर्स सारे स्टेक होल्डर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर परिस्थिती का आकलन करते हुए निकट भविश में फैसले लेगी ये टास्क फोर्स ये भी सुनिस्थित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाये जाए उन पर प्रभावी रुप से अमल हो जितना संभव हो सके आप अपना काम चाहे बिजनेस से जुड़ा हो आफिस से जुड़ा हो हो सके तो अपने घर से ही करे जो सरकारी सेवंगों में हैं अस्पताल से जुड़े हैं जनप्रतिनी दी हैं जो मिडिया कर्मी है इनकी सक्रियता तो आवशक है मैं चाहता हूँ कि 22 मार्च रविवार के दीन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें और धन्यवाद कर अर्पित करने का तरीका भी देश के एक-एक व्यक्ति को जोड़ सकता है रविवार को याने जनता करिफ्यू के दीन शाम को ठिक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खिर्कियों के सामने खड़े होकर पांच मिनित तक रविवार को शाम को पांच बजे पांच मिनित तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंती बजा करके हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता व्यक्त करें देश वार्षियों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूँ कि देश में दूद्ध, खाने पिने का सामान, तवाईयां, जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्यक चीज़ों की कमी ना हो, इसके लिए तमाम कदम उठाये जा रहे हैं यह सप्लाय कभी रोका नहीं जाएगा, इसलिए मेरा सभी देश वासियों से यागर है, कि जरूरी सामान, संग्रह करने की होड न लगाए, आप पहले जैसे करते हैं, वैसे ही सामान रुप से ही खरिदारी करें, पैनिक बाइंग, यह कता ही ठिक रही है, उसको न करें